बहन से प्यारी नंद ही जाओंगी न यहां से अरे हाँ हाँ मतलब शादी की कितनी तैयारी अभी बाकी है हाँ तो कर लो मेरी बात तो सुननी नहीं है आपको अरे अच्छा रो मत बता क्या हुआ यही कि आपने मेरी शादी जल्दी तैय कर दी मेरी पढ़ाई अभी बाकी है करती है अपनी भावी को बहुत चुड़े L टाइप सोती है अब जो है सो है तू सब के साथ अच्छी रहेगी तो उन लोगों का दिल भी पिखल जाएगा और वो तेरे साथ अच्छा करेंगे बाकी शादी से पहले अभी चिंता मत कर समझी मेरी गुडिया राने हा मा ये बोलकर केत की अपनी बेटी को गले लगा लेती है कुछ देर बाद तृता की हल्दी की रसम होती है फिर शाम को महंदी की रसम में नाचकाना होता है पृता की महंदी रंग लाई थी अगले दिन उसकी हर्ष से शादी हो जाती है जहां सास कमला और ननद में ही का बड़े प्यार से फूल बरसा कर उसका ग्रिप्रवेश करते है आईए आईए भाबी वेलकम टू दशर्मा हास अरे ऐसे क्या स्वागत कर रही है कोई सिलेब्रिटी एक्टरस थोड़े ना घर में आई है बहू अंदर अपने हाथ का छाप जरा इस दिवार पर लगाओ जी माजी ए प्रभू माजी तो आते ही ताने से बोलने लगी फिर प्रीता दिवार पर हल्दी की छाप लगाती है चलो यह रसंबी हुई आप सुन बहू इस घर के कुछ तौर तरीके हैं जो तुझे निभाने ही है सुबा मेरे बेटे को टाइम पर ब्रेकफास्ट और टिफिन चाहिए आज तक मैंने उसे कभी लेट नहीं होने दिया है तो तुझे भी ऐसा ही करना तेरे ससुर जी के आँखों के सामने न्यूस पेपर के साथ चाय पीना बहुत पसंद है तो उसमें भी कोई चूक नहीं होनी चाहिए और रसोई के काम भी बढ़िया तरीके से करेगे तू जी माजी मा आते ही भावी को काम के नाम से आप डरा रही हो देखो उनकी आवास कैसे निकली अभी थोड़ा नर्मी से पेश आईए हाँ कमला मेहका बीटिया बिल्कुल ठीक कह रही है तुम सब चुप रहो अगर मैंने अभी सही धील दे दी न तो ये कल को मेरे सर पर ही चड़कर नाचेगी जाओ अब सब आराम करो बहुत रात हो गई है ये सुन सब अपने कमरे में चले जाते हैं तभी पृता हर्ष से कहती है हर्ष मुझे डर लग रहा है अगर मुझे कोई काम करने में गलती होगी तो वो मुझे डाटेंगी अरे तुम कैसी बाते कर रही हो बाइदवे मा को हर चीज परफेक्ट पसंद है अगर थोड़ा उपर नीचे हुआ तो शायद डांट दे प्रीता, मा दिल की बहुत अच्छी है पर कामों को लेकर थोड़ी सी सक्त है और तुम्हें कुछ भी चाहिए तो मैं और मेहिका तो है ही ठीक यार, देदी ने मेरी माजी के सामने साइड ली, मुझे अच्छा लगा बेहन जैसे लगी बिल्कुल हाँ, तुम्हें ऐसा ही फिल करवाएंगी पता भी नहीं चलेगा कि वो नंध है या तुम्हारी बेहन ये सुन प्रीता थोड़ी बहुत तसली कर लेती है फिर वो कपड़े चेंज करके सो जाती है अगले दिन जल्दी उठकर वो डर कर सफाई, पाठ, पूजा का सारा काम पहली रसोई का खाना बनाती है फिर ससुर को चाय और अख़बार देती है और फिर एकदम से रसोई में सास के आने पर प्रीता के हाथ से बेलन गिर जाता है प्रीता बहु? माजी आप ये क्या बहु? तो इतनी चुई मुई है कि मेरी आवाज सुनका डर गई और हाथ से बेलन चूट गया अब वो माजी अकेले काम कर रहे थी सुना तो डर गई अच्छा क्या बना रही है आठ बजने में दस मिनट है हर्श का ओफिस का टाइम हो रहा है जल्दी खाना लगा टेबल पर जी जी माजी ये कहते हैं प्रीता खाना बना कर डाइनिंग टेबल पर लगा दिती है और उसका टिफिन भी पैक करके ले आती है देख लो टेबल पर सब चीज बिलकुल सही से तो है न बड़ा प्रेशर सा लग रहा है ससुराल के पहले दिन ही अरे इनकी कॉफि बनाई थी लाना भूल गई जल्दी से ले आती हो हर्ष आपका टिफिन ये रहा मा जी बापा जी आप खाना शुरू करी में आती हो अरे भाबी आप कहां जा रही हो भाई की कॉफि लाने मैं अल्रेटी ले आई थैंक्यू दीदी आपको कैसे पता मैं यही लेने जा रही हो आपकी चेहरे की घबराट से ही पहचान लिया तो ले आई आप चिंता मत कीजिए रिलाक्स होकर काम कीजिए थैंक्यू दीदी आपके पास होने से लगता है कोई मेरी बेहन है जो मेरे साथ है अब आप भी खा लिजिए वा बहू खाना तो तुने बहुत बढ़िया बनाया है चल अच्छी बात है हाँ बहू आपने खाना बनाया है इसलिए तुम्हारा शगुन तो बनता है ये लो शुकरिया पापा जी शुकरिया गया पैर चूओ अपने ससूर जी के ये भी मुझे बताना पड़ेगा क्या नहीं माजी फिर प्रीता ससुर के पैर छूती है अरे बहु इसकी कोई जरूरत नहीं थी तुम्हारी सास जादा ही खडूस बनती है तो मेरी बेटी जैसी हो पैर नहीं छूओगी तो भी चलेगा अच्छा ज्यादा नहीं बोल रहे तुम और बहु मेरा ध्यान नहीं गया पर तुझे तो ध्यान होना चाहिए था ना तेरे सर का पल्ला कहा है ना घूंगट है मतलब एक एक चीज के लिए बोलू मैं तुझे अब सौरी माजी दुबारा ऐसा नहीं होगा बस करो मा भावी पर कितनी बंदिशे लगाओगी आज की टाइम में कौन घूंगट करता है और शकल तो सबने देखी है ना रहने दीजे थोड़ा तो उन पर रहम खाओ कभी काम के लिए कह रहे हो तो कभी कुछ मुझे लगा था मेरी सास प्यारी होगी और ननत खराब लेकिन यहां तो उल्टाई है ननत बहुत प्यारी है और सासुमा थोड़ी खडूस हमेशा मेरे खिलाफ बोलती है तो चोपरे तुझे समझ नहीं आ रहा जब तेरी सास तुझसे ये सब करवाएगी ना तब पता चलेगा प्रीता फॉरण घूंगट कर लेती है हर्श ओफिस के लिए निकल जाता है ऐसे ही दिन गुजरते हैं प्रीता हर काम ठीक से करने लगती है वही उसका हर काम में ननत हमेशा साथ दिया करती थी साथ कपड़े धुलवाती थी साथ खाना भी बनवाती थी ये सब कमला को बिलकुल पसंद नहीं था धीरे धीरे ननत भाबी में दो बहनों जैसी पॉंडिंग हो जाती है दोनों एक दुसरे के लिए शॉपिंग करती हैं और हसते हुए घर पर साथ आती है आज तो दीदी मुझे आपके साथ बहुत मज़ाया और गोल गप पे कॉमपेटिशन करने में कितना मज़ाया न हाँ भाबी मज़ा तो बहुत आया घर से बाहर तो आज मैंने आपको एक नया रूप में देखा बहुत चुलबली हो घर में ऐसे नहीं रहती हो आप मा की वज़े से न हाँ दीदी आज मैं आपको कुछ कहना चाहती हूँ मेरी चाहत थी कि शादी के बाद मैं अपने MBA की पढ़ाई को पूरा करूँ मा ने बहुत जिद की थी शादी करने की तो मैं शादी कर चुकी थी पर माजी से मुझे ये बात करने में बहुत डर लगता है इसलिए मैंने आप से कह दिया तीन महीने बाद MBA के फाइनल एक्जाम है एक सेमिस्टर तो मैं कम्प्लीट कर चुकी हूँ ये फाइनल है बैस इतनी से बात मैं मा से बात करूँगी आप अपने MBA जरूर कम्प्लीट करना थांक्यू दीदी मैं बहुत खुशू की ननत के रूप में मुझे ये प्यारी बहन मिली है तभी कम्ला चने खाती हुई आती है आ गई तुम दोनो टाइम देखो कितना हो रहा है बहु तुझे ये नहीं पता शाम के खानी की तयारी भी करनी है शॉपिंग पर जाने क्या दिया तु तो टाइम लगा कर ही आ गई सौरी भाजी वो कुछ समान मिला नहीं इसलिए लेट हुआ कोई बात नहीं मा खाने की टेंजन मतलो मैं भाबी की साथ खाने की तयारी करवादूंगी आदे गंटे में खाना बन जाएगा अच्छा तू ज्यादा पक्ष नहीं लेती है हमेशे अपनी भाबी का मा भाबी बहुत अच्छी है आप खाना खालो हमेशे भाबी को डाटती रहती हो मुझे आपसे एक बात और करनी थी भाबी की तीन महेने बाद फाइनल एक्जाम है वो अपनी पढ़ाई कंप्लीट करना चाहती है तो आप उन्हें परमिशन दे दो क्या बोली तू परमिशन शादी हो गए बालक करने के दिन आ रहे हैं इसकी ससुराल की जिमेदारी है ये सब छोड़ कर ये पढ़ाई करेगी ऐसे ही था तो शादी क्योंकि नहीं आप कोई पढ़ाई नहीं होगी वैसे भी इसको कौन सी नौकरी करनी है मा जी प्लीज ऐसा मत कीजिए मैं अपनी पढ़ाई पूरी करना चाहती हूँ मुझे इसकी डिगरी चाहिए थी मुझे आके कोई नौकरी नहीं करनी पर जो पढ़ाई करी है वो सब बरबाद हो जाएगी हाँ मा प्लीज मान जाएए एक लड़की अपना घर बार छोड़ कर एक नई जगा अपना घर बनाने आती है क्या भाबी की कोई एक्चा नहीं है आप उन्हें अपनी बेटी नहीं मानेंगी बहु की तरह हमेशा डाटेंगी तो आप मा की तरह समझेंगी कैसे आपको वो कल को मैं भी किसी ससुराल में जाऊंगी वहाँ मेरे साथ ऐसा होगा तो आपको अच्छा लगेगा बताईए भाबी कौन सा मॉडल लड़कियों की तरह नशे करती है या मुंबए में कोई हीरोईन बनने की बात कह रही है उनमें तो कोई भी गलत चीज नहीं है सिर्फ पढ़ाई की बात है बाद में तो वो घरी समालेंगी ये सुन कमला वहां से चली जाती है वो बहुत बहु के बारे में सोचती है और अगले दिन कहती है मिहिका, प्रीता मैंने तुम दोनों के बारे में बहुत सोचा और मुझे हैसास हुआ कि मैं गलत थी मैं ज्यादा सक्ती से पेश आई तुम दोनों अपनी जगा बिलकुल ठीक हो इसलिए बहु मुझे माफ कर देना अब तु अपनी पढ़ाई पूरी कर सकती है घर का काम मैं और मिहिका देख लेंगे थैंक यू माजी मुझे समझने के लिए आप बहुत अच्छी है इस तरह सक्त सास का दिल पिखल जाता है और वो अपने बहु को बेटी की तरहा रखती है आखिर ये सब बहन से प्यारी ननत की वजह से ही संभव हो पाया था फिर प्रीता अपने पेपर देने के बाद अच्छी से ग्रहस्ती सभालती है